हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Shubh online classes में। और इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQ सीरीज़ जो पिछले कई एग्जाम्स में आए हुए हैं किसी न किसी एग्जाम्स में। और ये हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं हमारे, जिनकी ये डिमांड रहती है कि सर आप हिंदी मीडियम में कराइए, तो ये जो MCQ सीरीज़ है वो पूरी की पूरी हिंदी में है। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। दीर्घकालीन ऋण को कौन सा बाजार कहते हैं? लॉन्ग टर्म डेप्ट जो होता है वो कौन सी मार्केट में आता है? Option A money market, option B capital market, option C bond market और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं है, नन ऑफ these. तो जब हम दीर्घकालीन ऋण की बात करते हैं तो ये हमारे लिए होती है मनी मार्केट। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा option number A. Question number two है, प्रबंध के सिद्धांत के जन्मदाता कौन है? प्रबंध का सिद्धांत जो था यानी प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट, उसके जो जन्मदाता यानी फादर हैं वो कौन है? Option A Fleming, option B Webnard, option C F W Taylor और लास्ट ऑप्शन है हेनरी फेयोल। तो आपको पता है इसका बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, तो हेनरी फेयोल इसके राइट ऑप्शन हो जाएंगे। यही इसके फादर कहलाते हैं, यानी मैनेजमेंट के जो फादर हैं वो हैं आपके Henri Fayol. Question number three है, भारतीय लेखांकन मानक इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड परिषद जो है, इसका जो बोर्ड है उसका जो इस्टेब्लिशमेंट था वो किस ईयर में हुआ है? Option A 1970, option B 1972, option C 1973, option D 1977। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि इसी साल इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो कमेटी थी उसका स्थापना यानी उसकी एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। क्वेश्चन नंबर फोर है, यदि क्रय प्रतिफल की गणना किए हुए विभिन्न भुगतानों के योग द्वारा की जाती है तो इस विधि को क्या कहते हैं? क्रय प्रतिफल प्रतिफल का मतलब होता है परचेज कंसीडरेशन। इसका जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो इनमें से जो भी पेमेंट हमने कर रखी है उसके लिए हम कौन सा मेथड यूज़ करते हैं? ऑप्शन ए इसको बोलते हैं लमसम मेथड, ऑप्शन बी शुद्ध मूल्य विधि, ऑप्शन सी शुद्ध भुगतान विधि और ऑप्शन डी है अंश मूल्य विधि जिसे हम कहते हैं शेयर शेयर प्राइस मेथड। तो ये है इसके ऑप्शन। इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी शुद्ध मूल्य विधि। तो ये जो प्राइस मेथड विधि है इससे हम क्रय प्रतिफल की गणना करते हैं कि इसके द्वारा कौन-कौन सी चीज़ों का भुगतान किया गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, एक चर जैसे कि क्रिया जिसके द्वारा निर्धारित समय में लागत होती है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए चालक लागत, ऑप्शन बी लागत व्यवहार, ऑप्शन सी लागत केंद्र और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है आपका पहला ऑप्शन नंबर ए लागत चालक। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत सरकार ने संसद में प्रबंध में कर्मचारियों की भागीदारी का बिल कब प्रेषित किया था? Option A 1983, option B 1988, option C 1990, option D 1981। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी 1990। इस साल जो है भारत सरकार ने संसद में प्रबंध की भागीदारी के लिए जो बिल पेश किया था वो उन्नीस सौ नब्बे यानी 1990 में किया था। क्वेश्चन नंबर सेवन है, लाभ हानि में प्रवाहित ह्रास यानी डेप्रिसिएशन की जो अमाउंट है उसको किस पद्धति में बदलती रहती है? यानी जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट होता है उसमें डेप्रिसिएशन का जो अमाउंट आता है वो किस पद्धति में बदलती रहती है? तो आपको भी बताना है कि कौन सा ऐसा मेथड है जिसमें वो चेंज होता रहता है। ऑप्शन ए स्थायी किस्त पद्धति, ऑप्शन बी वार्षिक पद्धति में, ऑप्शन सी क्रमागत ह्रास पद्धति में और ऑप्शन डी है बीमा पॉलिसी पद्धति में। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा क्रमागत ह्रास पद्धति, क्योंकि इसको हम बोलते हैं डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड और डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड जिसको दूसरा नाम है रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड। तो रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड में डेप्रिसिएशन हर साल चेंज होता है। क्यों चेंज होता है? क्योंकि सपोज करिए फर्स्ट ईयर का डेप्रिसिएशन था दस हज़ार, इसमें दस परसेंट चार्ज हुआ, मतलब एक हज़ार लग गया डेप्रिसिएशन, तो वैल्यू कितनी हो गई? नाइन थाउजेंड हो गई। अब इस नाइन थाउजेंड पर डेप्रिसिएशन दस परसेंट लगेगा, जो आएगा nine hundred rupees, eight thousand one hundred यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा। अब नेक्स्ट ईयर जो डेप्रिसिएशन लगेगा वो एट थाउजेंड वन हंड्रेड पे लगेगा, तो eight one T eight one zero आ जाएगा। तो इस तरीके से जो भी डेप्रिसिएशन है ये हर साल आपका चेंज हो रहा है और ये किस में पॉसिबल है? जब आपका डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड यूज़ होता है तब। क्वेश्चन नंबर एट है, यदि समंकों का वर्गीकरण केवल वर्णनात्मक विशेषताएं जैसे मापा नहीं जा सकता है के आधार पर किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए भौगोलिक वर्गीकरण, ऑप्शन बी कालक्रमात्मक वर्गीकरण, ऑप्शन सी गुणात्मक वर्गीकरण और ऑप्शन डी है मात्रात्मक वर्गीकरण। तो लास्ट इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा आठवें का नंबर सी यानी गुणात्मक वर्गीकरण। गुणात्मक वर्गीकरण जो है वो समंकों का वर्गीकरण केवल वर्णात्मक विशेषताएं जिसे मापा नहीं जा सकता है के आधार पर किया जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, किसने अपवादों द्वारा प्रबंध की तकनीक को विकसित किया? अपवादों का मतलब होता है यहाँ पे एक्सेप्शन द्वारा, ठीक है, एक्सेप्शन द्वारा जो मैनेजमेंट की टेक्निक थी उसको विकसित किया। Option A Joseph L Macy, option B Lester R Whittle, option C L F Urwick, option D Peter F Drucker. तो राइट ऑप्शन जो होगा वो हो जाएगा option number B, that is Lester R Whittle. इन्होंने अपवादों द्वारा प्रबंध की तकनीक को विकसित किया था। क्वेश्चन नंबर टेन है, नई औद्योगिक नीति की घोषणा किस वर्ष की गई थी? ये आप जानते हैं। ऑप्शन ए है 1997, ऑप्शन बी है 1951, ऑप्शन सी है 1991 और ऑप्शन डी है 1998। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ इक्यानवे, यानी उन्नीस सौ इक्यानवे में नई औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कर्मचारियों की विकास संभाव्यता की पहचान किसके ज़रिए की जाती है? यानी जो एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉय जो होते हैं उनका डेवलपमेंट किस प्रोबेबिलिटी, संभाव्यता का मतलब होता है यहाँ पे प्रोबेबिलिटी की पहचान के किसके ज़रिए की जाती है। ऑप्शन ए कार्य संवर्धन, ऑप्शन बी है इसका कार्य मूल्यांकन, ऑप्शन सी है कार्य मूल्यांकन केंद्र और ऑप्शन डी है पद स्थिति का विवरण। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कार्य मूल्यांकन। कार्य मूल्यांकन के द्वारा कर्मचारियों का जो डेवलपमेंट है उसकी क्या संभावना है उसकी हम पहचान कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, मशीन की खरीद के स्थान से स्थापित करने के स्थान तक लाने के लिए बीमा खर्च को क्या कहते हैं? इसका मतलब समझ लीजिएगा, जब मशीनरी हम परचेज करते हैं तो वो प्लेस से लेके किस प्लेस तक इसको आना है, यानी कहाँ पे ये प्लांट लगेगा या मशीनरी लगेगी, वहाँ से वहाँ तक आने के लिए जो बीमा पे एक्सपेंसेस होता है उसको हम क्या कहते हैं। <clears throat> जो हम इंश्योरेंस कराते हैं उस पर्टिकुलर प्लेस के लिए, वो हमारे लिए कौन सा एक्सपेंसेस होता है। ऑप्शन ए है कैपिटल एक्सपेंसेस, ऑप्शन बी है आगम आगम खर्चा, ऑप्शन सी है स्थगित आगत आगम खर्चा, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा आपका कैपिटल एक्सपेंसेस, क्योंकि ये जो एक्सपेंसेस होता है वो हम मशीनरी खरीद रहे हैं और अपने बिजनेस में लेके आ रहे हैं, यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, तो ये जो आपका एक्सपेंसेस होगा वो होगा कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो ये था आज की वीडियो का लास्ट मेरा क्वेश्चन। उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा, क्योंकि ये हिंदी वर्जन में था पूरा का पूरा। और अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा ताकि।